किंग खान के बेटे आर्यन खान से जुड़ी बड़ी खबर सामने आई है। खबरों की माने तो आर्यन खान जल्द ही फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू करने जा रहे हैं। बीते कुछ वक्त से एक सवाल सभी के मन में तैर रहा है कि आखिर शाहरुख खान के बेटे आर्यन कब फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू करेंगे। हालाँकि कई बार किंग खान इंटरव्यू में कह चुके हैं कि आर्यन खान एक्टिंग की तरफ रुझान नहीं है, बल्कि फिल्म मेकिंग की तरफ है। वही अब ऐसी खबरें आ रही है कि आर्यन खान जल्द ही डेब्यू करने वाले हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक आर्यन खान कई आइडियाज पर काम कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि आर्यन खान जिन विषयों पर काम कर रहे हैं, उनमें से रेड चिलीज इंटरटेनमेंट के बैनर तले अमेजॉन प्राइम के लिए वेब सीरीज बनाई जाएगी। इसके साथ ही एक फीचर फिल्म भी बनाई जाएगी। खबर तो ये भी है कि आर्यन खान की इस वेब सीरीज में एक कट्टर फैन की कहानी होगी, जिसकी लाइफ रोमांचक होगी। फिलहाल फीचर फिल्म को लेकर अभी तक कोई और जानकारी सामने नहीं आई है। खबरों की माने तो अगर सब कुछ सही रहा तो इस साल शूटिंग भी शुरू हो सकती है। खास बात है कि आर्यन खान इस वक्त सिर्फ इन दो विषयों पर ही नहीं, बल्कि रेड चिलीज के ऑफिस में राइटर्स रूम में भी कई और मुद्दों पर बात कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार आर्यन खान इस सभी विषयों पर को राइटर बिलाल सिद्दीकी के साथ काम कर रहे हैं। आर्यन खान बीते दिनों ड्रग्स केस की वजह से सुर्खियों में रहे थे। मुंबई एनसीबी के क्षेत्रीय निदेशक समीर वानखेड़े और उनकी टीम ने 1 अक्टूबर को आर्यन खान को ड्रग के आरोप में कुछ अन्य लोगों के साथ हिरासत में लिया था। अगले दिन यानी 2 अक्टूबर उन्हें और सात अन्य लोगों को गिरफ्तार कर लिया। आर्यन के पास से कोई ड्रग्स बरामद नहीं हुई थी, लेकिन आर्यन खान ने 28 अक्टूबर को जमानत मिलने तक एनसीबी और न्यायिक हिरासत में लगभग चार सप्ताह बिताए और बाद में मामले को आगे की जांच के लिए एजेंसी की दिल्ली टीम को सौंप दिया गया। एनसीबी जांच के दौरान इस मामले में कुछ 20 लोगों को गिरफ्तार किया गया। अब उनको जमानत मिल चुकी है।